नमस्कार किसान भाइयों, मैं सौरभ भारद्वाज krishify में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। किसान भाइयों, आज की वीडियो में आपको जो आलू खुदाई के बाद आलू भंडारण से पहले उसकी छटाई की जाती है, उसकी साइज़ के हिसाब से अलग अलग छाँट के, जैसे आप देख सकते हैं ये लेबर छाँट रही है इस समय, ऐसे अलग अलग छाँट के उसे कट्टों में अलग अलग भरा जाता है। उसके बारे में पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो में। उससे पहले किसान भाइयों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकन को भी दबाएँ, जिससे कि जो भी नया हमारा वीडियो पड़ेगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो किसान मुख्य रूप से आलू को चार भागों में बांटा जाता है। सबसे चौथा भाग जो होता है, सबसे छोटी साइज़ होती है, जिसे आप किर्री के नाम से जान सकते हैं। किर्री को किसान भाइयों बीज के बुवाई के रूप में भी प्रयोग कर सकते हैं। ये जो साइज़ है किसान भाई, तीसरे नंबर की साइज़ है आलू की, जो कि बीज के लिए सबसे उपयुक्त है, इसे गुल्ली के नाम से भी जानते हैं। ये किसान भाई दूसरे नंबर की साइज़ है, जिसे गुल्ला बोलते हैं, और ये मार्केट में बिक्री के लिए बहुत ही अच्छी साइज़ होती है, जिसे शुगर फ्री में रखा जाता है। तो किसान भाई इसे रखने में ये ध्यान रखा जाना चाहिए कि इसमें जो कटे फटे आलू हैं वो नहीं आने चाहिए, हरे आलू इसमें नहीं आने चाहिए, उसी के अनुसार इसका ध्यान रखें। ये किसान भाई सबसे फर्स्ट साइज़ है, जिसे आप मोटा भी बोल सकते हैं और बम्फर भी बोल सकते हैं। ये सबसे मोटी साइज़ का आलू होता है, इसे भी देख सकते हैं आप। तो इसमें किसान भाई इसी तरीके से आप छटाई करा सकते हैं, चार छटाइयाँ अपने आलू में करा सकते हैं, इससे मार्केट में अच्छा रेट मिलेगा। धन्यवाद किसान भाइयों, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें।